अबाइद खनन करने वाले माफियाओं पर नकेल कसना कुछ लोग बंदोबस्ती नहीं करा पाते थे अबाइद खनन के चक्कर में बालू खनन पडिवान ओबर लोडिंग जैसे मामलों पर सक्ति के द्वारा भी भ्रहस्त्याचार पर दविस बढ़ाने का एक बड़ा ये कमांड कंट्रोल सेंटर बनेगा बालू खनन अबैद खनन करने वाले माफियाओं और गरवर करने वाले को सुधरने का मौका दिया हम लोगों ने मिलकर कर रहे हैं और जिला खनन पदधिकारी के साथ बैठक भी आज हम लोग करेंगे कई बिंदूओं पर समिच्छा भी होगी खनन विभाग के अंदर खनन नियमा बली के पालन का और अवैद खनन पर की गई कारवाई का और के लाइसेंस भंडारन के संदर में भी हम समिच्छा करेंगे आज कमांड एंड कंट्रोल सेंटर का गठन जो हमने किया है उसका उद्गाटन भी है उसका उद्देश है कि राज में आबाइद खनन करने बाले माफियाओं पर नकेल कसना लगभग आज अठारे सो एककानवे गठाट हमारे पास हैं जिसकी बंदोबस्ती एक सो एक सो पचासी 891 तो टोटल गठाट है और बंदोबस्ती जिसका हुआ है 326 गाट की बंदोबस्ती हुआ क्योंकि इनके हमारे अपरमुक्ष सचीव आये हैं उसके बाद बहुत सारे गाटों की बंदोबस्ती हुई है कुछ लोग बंदोबस्ती नहीं करा पाते थे अवैद खानन के चक्कर में विभाग प्रेशर देकर आज बंदोबस्ती की विवस्ता का प्रियास किया है इसके द्वारा जो कमांड कंट्रोल सेंटर हम लोग बना रहे हैं इसके द्वारा बिभिन जिलो में परतिन्युक खनेज विकास पदादिकार एवं खान निरेचिकों के कर्तब्य और जिम्यदारी का भी निर्वाहन का आकलन होगा यहां हेड ओपिस में बैट करके विवाग में बैट करके बालू खनन पडिवान ओवर लोडिंग जैसे मामलों पर सक्ती के द्वारा भी विवाग की विश्वस्यता भी बढ़ेगी राजस्य भी बढ़ेगा और इंस्पेक्टर राज पर अंकुष भी लगेगा ब्रहस्ताचार पर दविश बढ़ाने का एक बड़ा ये कमांड कंट्रोल सेंटर बनेगा मैं आप लोगों के माद्यम से बालू खनन अवैद खनन करने बाले मापियां और गरवर करने बाले को सुधरने का मौका दिया इस चार महिने के अंदर जो नहीं सुधरेंगे वो इस बिभाग से बाहर भी जाएंगे और कारवाई भी होगी ये प्रकिर्ती का उपहार बियार में सिमित खनन और बिरत खनन का जो वर्दान मिला है बिरत खनन का बड़ा पाट हमारा जारकन चला गया नए खोज में हम लोग बिरत खनन के भी कई पाट को सर्वे करा रहे हैं और ये प्रकिर्ती का उपहार बियार के लिए वर्दान बने ये मापिया और भरस्त मानसिक्ता से काम करने वाले इसे अभिसाप नौ बनाएं ये चताबनी है खनन विभाग का पूरा अगर जो बंदोवस्ती हम नियमानुकूल करते हैं तो ये रोजगार का सिर्जन का एक बड़ा केंद्र होगा और सरकार के राजस्व का भी जो राजस्व है उसको डवल करने का लक्ष भी मेरा है और यह अभियान हमने प्रारम कर दिया है टीम बर्ग से विभाग के अंदर सब लोग काम कर रहे हैं और विहार का भलाई में प्रकिर्टी का उपहार को वर्दान में बदलने की भाव से हम कई सुधार की प्रकिरिया के लिए एक नियमा वली भी बना रहे हैं उसमें लोगों के विचार को समाहित करते हुए दूसरे राज के वेभारिक विशय को देखते हुए वेहार का बैतर खनन, नियमा वली आने वाले दिनों में यहां के लोगों को इस कारोबार से जुलो लोगों को मदद भी करेगा और सरकार का राज़स भी वराएगा भागी है अस्तर पड़ जो कंटोल एंड कमांड सेंटर जिसका हेल्प लाइन 0612 2215360 है 0612 2215360 है ये सातो दिन 24 गंटा 24 इंटू 7 ये कार्जरत है और पूरी मोनेटिंग की जा रही है हर घाट पर CCTV कैमरा लगा हुआ है वो पूरी उससे देखवाल मोनेटिंग हो रही है और एक आफ लाइन कैमरा भी लगाने का ताकि किसी तरह का नेट या गरवड़ी में वो बहाना नहीं बना सके वो आफ काए झाल